हेलो मेरे दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से जेन्युइनली economics का एक अच्छा कॉन्सेप्ट बिल्कुल आसान शब्दों में सीखना है तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। I promise आपका नॉलेज इंप्रूव होगा। और जो 10-12 मिनट का समय आप इस वीडियो को देखने में लगाओगे वो आपके इन्वेस्ट होंगे और वेस्ट नहीं होंगे। लेकिन अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कोई कॉमेडी वीडियो जहां टाइम पास मिलेगा तो इस वीडियो को देखकर आपका टाइम वेस्ट मत कीजिए। फ्रेंड्स, I am sure कि बचपन में, बचपन में ही क्यों, बड़े होने पर भी हमारे दिमाग में एक बार तो ये सवाल आया ही होगा कि किसी भी देश की गवर्नमेंट गरीबी हटाने के लिए पैसे प्रिंट क्यों नहीं करती। आखिर currency प्रिंट करने का कंट्रोल देश की गवर्नमेंट और सेंट्रल बैंक के हाथों में ही तो है ना। कितना सिंपल होगा, currency प्रिंट करो और गरीबों में बांट दो, जिससे कि वो अपनी नीड्स पूरी करेंगे और उस देश की गरीबी मिट जाएगी, राइट? तो आइए आज इस इंफॉर्मेटिव वीडियो से समझते हैं कि ऐसा क्यों नहीं होता और आगे कुछ समझे उससे पहले मैं हूं Bhaven, सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर, और आप देख रहे हैं YouTube channel the art of wealth building, आपका one point destination to seek an unbiased consultation on personal finance. चलिए तो हम india का ही एग्जाम्पल लेते हैं। india की पॉपुलेशन है करीब 132 करोड़ और इसमें से करीब 18 करोड़ की पॉपुलेशन गरीब है। तो आइए पहले तो समझते हैं गरीब होने का डेफिनेशन क्या है। ईयर 2015 में वर्ल्ड बैंक के अनुसार जिनकी फैमिली इनकम 1.9 डॉलर अ डे से कम है, यानी करीब 136 रुपीस अ डे से कम है, वो इंसान गरीब है। विच मीन्स कि 136 rupees per day is a poverty line, यानी 136 पर डे के नीचे वाले गरीब और 136 पर डे से ज्यादा कमाने वाले आर नॉट पुअर। सिंपल। तो अब गवर्नमेंट गरीबी मिटा कैसे सकती है? अब एज अ कॉमन मैन इसका सॉल्यूशन सिंपल है, currency प्रिंट करो और गरीबों को गिफ्ट कर दो, जिससे कि india में कोई गरीब बचेगा ही नहीं। और तो और गरीबों के हाथ में पैसा होगा तो वो ज्यादा स्पेंड भी कर पाएंगे, जिससे कि गुड्स और सर्विसेज की डिमांड बढ़ेगी और देश की इकोनॉमी का भी फायदा होगा डिमांड बढ़ने के कारण। ये तो भाई विन विन सिचुएशन है, है कि नहीं? लेकिन दोस्तों economics का एक रूल है जो आरबीआई और गवर्नमेंट को अपनी मर्जी से currency प्रिंट नहीं करने देता। तो सबसे पहले समझते हैं कुछ important concepts. Number one, what is meaning of GDP? Simple language में समझाऊं तो GDP estimates market value of the goods and services produced by the country, यानी किसी भी देश ने कितने वैल्यू की गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस की। एक एग्जांपल लेके चले तो 2017 में india की जीडीपी थी अप्रोक्सीमेटली 2597 बिलियन डॉलर्स, विच मींस कि india एज अ कंट्री ने इतने वैल्यू की गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस की थी।
Number two, what is the meaning of money supply? Total amount of money जो मार्केट में अवेलेबल है, यानी पब्लिक के पास जो currency है प्लस बैंक्स के पास जो डिपॉजिट्स है वो सब। और एक एग्जाम्पल कंसिडर करें तो जुलाई 2018 में india का मनी सप्लाई था अप्रोक्सीमेटली 2174 बिलियन डॉलर्स, जब एक डॉलर का एक्सचेंज रेट था 65 rupees. Number three, what causes inflation? महँगाई बढ़ने के दो मेन रीजंस होते हैं दोस्तों, increase in the cost of goods and services और increase in the demand for goods and services. अब कुछ रीजंस जिनसे कि गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड बढ़ती है वो है interest rate cut by RBI. जैसे फॉर एग्जांपल होम लोन के इंटरेस्ट रेट्स कम होने की वजह से घर की डिमांड बढ़ती जा रही है। Number two, increased money supply by RBI, जो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि क्यों आरबीआई currency प्रिंट नहीं कर सकती। Number three, rise in income of people. जैसे फॉर एग्जांपल आईटी फील्ड में बूम आने की वजह से सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स को बहुत ज्यादा सैलरीज ऑफर की जा रही है, जिसकी वजह से लोगों के हाथ में ज्यादा पैसे बचते हैं और वो ज्यादा स्पेंड कर पा रहे हैं, जिससे गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड बढ़ रही है। अब कुछ रीजंस जिनसे गुड्स एंड सर्विसेज का कॉस्ट बढ़ता है वो है rise in income of people. ज्यादा इनकम ज्यादा डिमांड, और ज्यादा डिमांड होने की वजह से कॉस्ट भी तो बढ़ता है ना। Number two, increase in tax rate. For example petrol के रेट्स ज्यादा होने का एक रीजन है कि टैक्स बहुत ज्यादा है। नंबर थ्री, वीकनिंग रुपी। अब हमें इतना तो समझ आ ही गया कि मार्केट में मनी सप्लाई बढ़ने के कारण महँगाई बढ़ने का खतरा होता है। तो क्या मनी सप्लाई मार्केट में कभी बढ़ना ही नहीं चाहिए क्या? जी नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं है। मनी सप्लाई बढ़ता है, लेकिन कब, लेट्स अंडरस्टैंड. लेकिन आगे कुछ समझे उससे पहले अगर आप अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाकर ये समझना चाहते हैं कि कैसे आप अपने पर्सनल फाइनेंशियल गोल्स अचीव कर सकते हैं, जैसे रिटायरमेंट, घर खरीदना, बच्चों की हायर एजुकेशन, कार खरीदना और कितने पैसे चाहिए होंगे आपको फ्यूचर में इन गोल्स को अचीव करने के लिए, तो WhatsApp कीजिए इस नंबर पर अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाने के लिए। तो दोस्तों, मार्केट में मनी का सप्लाई बढ़ना तो चाहिए, लेकिन जीडीपी ग्रोथ के अनुसार ही बढ़ना चाहिए, तभी ही inflation कंट्रोल में रहेगा। इसको आसानी से समझने के लिए let's understand this with one example. Let's say कि आप आज बाजार चले गए और आपने एक डॉलर में पाँच मैंगोज खरीदे। इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी के पास एक डॉलर है तो वो पाँच मैंगोज खरीद सकता है, या अगर किसी के पास पाँच मैंगोज है तो वो एक डॉलर कमा सकता है। और एक मैंगो की कीमत है one divide by five equals zero point two zero dollars.
अब गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि वो एक और डॉलर प्रिंट करेंगे, तो अब दो लोगों के पास एक एक डॉलर होंगे, लेकिन मैंगोस तो अभी भी पांच ही है ना। अब आप और वो दूसरा इंसान मैंगो शॉप पर जाएंगे और जो मैंगोस बेचने वाला इंसान पहले एक डॉलर कमा सकता था, पांच मैंगोस बेच के वही सेलर अब सेम पांच मैंगोस बेचकर दो डॉलर कमा सकता है। यानी अब वो आपको एक डॉलर में तीन मैंगोस बेचेगा और अब एक मैंगो की कीमत 0.2 डॉलर से बढ़कर हो जाएगी 0.33 डॉलर्स। और दूसरे इंसान को वो मैंगो सेलर बचे हुए दो मैंगोस का सेम एक डॉलर ही चार्ज करेगा। इट मींस कि मैंगो की कीमत अब और भी बढ़कर हो गई 0.50 डॉलर्स। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि मार्केट में currency तो बढ़ गई, लेकिन जीडीपी यानी मैंगोस तो अभी भी उतने ही है ना। इट मीन्स कि more money is chasing few goods now, which leads to increase in the price of the goods and the services. लेकिन मान लेते हैं कि गवर्नमेंट ने एक और डॉलर प्रिंट किया और मैंगोस का प्रोडक्शन भी पांच मैंगोस से बढ़कर नाइन मैंगोस हो गया, तब भी मैंगोस का दाम तो बढ़ेगा, लेकिन बहुत ही नॉमिनल रेट से बढ़ेगा। वैसे देखा जाए तो currency प्रिंट करने के कितने फायदे हो सकते हैं। देश का कोई भी सिटीजन पुअर नहीं रहेगा, या पुअर के पास पैसे होंगे तो वो स्पेंड करेंगे और देश की इकोनॉमी ग्रो होगी। लेकिन दोस्तों, सिर्फ currency ही प्रिंट करने से currency डीवैल्यूएशन और hyperinflation का खतरा भी होता है। So what is currency devaluation? अब आज अगर वन डॉलर को एक्सचेंज करके हमें सेवेंटी फोर रुपीज मिलते हैं, लेकिन यही अगर हमें टेन थाउजेंड रुपीज देने पड़े एक डॉलर के लिए तो देश में hyperinflation होगा। Now what is hyperinflation? जब देश में गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइस फिफ्टी परसेंट पर मंथ से बढ़ने लगे तो उसे hyperinflation कहा जाता है। विकिपीडिया के अनुसार कुछ कंट्रीज जिनमें currency प्रिंट करने की वजह से hyperinflation हुआ है वो है सोवियत यूनियन, inflation रेट था 213%। जर्मनी जहां inflation रेट बढ़ गया था 20 टू 50% पर डे। फिलीपींस जहां inflation रेट था 60% से भी ऊपर। वेनेजुएला जहां inflation रेट था 234% और जिम्बाब्वे जहां 2007-8 में inflation रेट बढ़ के हो गया था 79.6 बिलियन परसेंट। और इन सभी कंट्रीज में hyperinflation होने का रूट कॉज था too much of money and very few goods and services. So now let us quickly summarise this video. लेकिन उससे पहले अगर आप टाइम पास वाले वीडियोस में अपना टाइम वेस्ट ना करके कुछ सीखने पर अपना टाइम इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप हमारी चैनल पर अपलोड हुए और भी पॉपुलर वीडियोस ऊपर आई इस लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो कुछ जरूरी पॉइंट्स जो हमने इस वीडियो से सीखे वो है, मनी सप्लाई का इंक्रीज देश की जीडीपी के साथ बैलेंस होना चाहिए, वरना hyperinflation और poverty बढ़ने का खतरा होता है। और देश में poverty मिटाने का सॉल्यूशन currency प्रिंट करना नहीं है, बल्कि देश के लोगों को एजुकेट करना है सो that वो अपनी इनकम बढ़ा सके। देश में और भी ज्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करना है सो दैट एजुकेटेड लोगों को जॉब्स मिल सके। मिनिमम वेज कोड होना चाहिए, देश में अच्छी हेल्थ केयर सर्विसेज होनी चाहिए और देश का इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत होना चाहिए। और दोस्तों, आज हमारे देश में इन सभी बातों पर फोकस किया जा रहा है और यही एक कारण है कि फॉरेनर्स अपना पैसा india में इन्वेस्ट कर रहे हैं। दोस्तों, क्या आपको पता है फिएट मनी किसे कहते हैं? पता है तो कमेंट करके शेयर कीजिए अपना नॉलेज। और अगर आप अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाकर ये समझना चाहते हैं कि कैसे आप अपने पर्सनल फाइनेंशियल गोल्स अचीव कर सकते हैं, तो WhatsApp कीजिए इस नंबर पर अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाने के लिए। और हमारे हर संडे और वेडनेसडे वाले वीडियोस को अपलोड होते ही सबसे पहले देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर जरूर क्लिक कीजिए, तो वीडियोस अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिलेगा आपके स्मार्टफोन पर। एंड फाइनली, इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। और कुछ सीखने मिला हो तो लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को, थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा और इस वीडियो की रीच थोड़ी और बढ़ेगी, जिससे कि और भी लोग ये नॉलेज हासिल कर पाएंगे।